नमस्कार साथियों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपको स्वपन्दोस होता है, खब्ज की समस्या है, धात रोग है, सीग्र पतन तथा वेर विकार की समस्या है तो इन सब समस्याओं का समधान इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी योगासन के बारे में बताऊंगा जो हर एक ब्रहमचर ब्रधानर करने वाले व्यक्ति को करना चाहिए आप से छोटी से रिक क्वेश्ट है की वीडियो को पूरा आन तक देखें युवाओं की मिद्द करने के लिए वीडियो को लाइक सेर और अपने चैनल को जरू सब्सक्राइब करें साथ में बैल वेटन को प्रेस करें आप हमसे टेली ग्राम पर भी जूर सकते हैं उसका लिंक वीडियो को डिस्क्रिस्टन में मवजूद है मित्रों इस आसन को हम पादप पश्चमतनासन के नाम से जानते हैं मैं आपको बताओंगा कि यहां आसन आपको कैसे लगाना है मित्रों सबसे पहले जवीन पर आसन बिचा कर दोनों पैस सीधे करके बैठ जाएं फिर दोनों हातों से पेरों के अंगुठे पड़कर पेट में इस्थिद बायों को बाहर निकाल कर जुकते हुए सिर को दोनों घुटनों से मिलाने का प्रयास करें आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं याद रहे घुटने जमिन पर सीधे रहें प्रारंभ में घुटने जमिन पर ना टिकें तो कोई हर्ज नहीं है सतत अभ्यास से यहाँ आसन धीरे धीरे सिद्ध हो जाएगा यहाँ आसन स्वचादे से निब्रत होकर ब्रह्म मूरत में आपको करना है इस आसन से हमारी नाडियों की विशे सुद्धी होकर हमारी कारे छमता भड़ती है यहाँ आसन स्वपंदोस को जड़ से खत्म कर देता है बस आप अपनी इंद्रियों पर काबू रखें इस आसन को प्रारंब में आदा मिनट से शुरू करके प्रदिन थोड़ा समय बढ़ाते हुए पन्दरा मिनट तक आप इसे कर सकते हैं पहले हमें दो से तेन दिन तकलीफ होती है फिर यहाँ आसन सरल हो जाता है इस आसन से सरीर का कद लंबा होता है यदि सरीर में मोटापा है तो वहाँ दूर होता है यदि सरीर आपका दुबला पतला है तो इस आसन को करने से सरीर तंदुरुस्त बन जाता है तथा व्यक्ति के अंदर सभी वीरविकार नश्ट हो जाते हैं ब्रह्मचर पालन करने वाले हर व्यक्ति को यहां आसन नित्य ब्रह्म मूरत में करना चाहिए ब्रह्मचर हमारे जीवन का सार तत्तो है इसको आवस्ते धारन करना चाहिए जिस प्रकार एक जहरी अपने मोलवान हीरों की रच्छा करता है ठीक उसी प्रकार पितेक ब्यक्ति को हीरे और मणियों से मुलवान अपने वीर की रच्छा करनी जाएए बहुत से ब्यक्ति जहांकर भी इसे धारान करने में असमर्थ हो जाते हैं क्योंकि वहाँ अपनी बासनाओं से कभी बाहर ही नहीं आ पाते और अपने सरीर को धीरे धीरे खोकला कर लेते हैं उनका मन उन्हें कभी वासनाओं से बाहर निकलने की फुर्सत ही नहीं देता और जीवन वर ब्यक्ति को अपना गुलाम बना कर रखता है लेकिन जब हम योग साथनाओं को योग प्रानायाम व्यायाम को अपने जीवन में जब धारन करते हैं तब हम मन को सही मार्क पे आसानी से ले आते हैं लेकिन जब तक मन में बैराक नहीं आएगा तब तक इसे पूरी तरह से आधिन करना असंवब है इसलिए जहां तक हो सके अच्छी अच्छी पुस्तकों का हमें पार्ट करना चाहिए मित्रों यवाओं की मिद्ध करने के लिए वीडियो को लाइक सेयर और अपने इस चैनल को जुरू सब्सक्राइब करना और साथ में बैल बेटन को जुरूर प्रेस करना आप हमसे ठेली गराम पर भी जुड़ सकते हैं जहां पर मैं अच्छी ची पोस्ट पोस्ट करता रहता हूँ आप सभी भाईयों के लिए उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौझूद है ओम नमस्यवाई